Hello and welcome to AFS Classes. AFS Classes में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो के अंदर मैं करूंगा अपना सेल्फ गिवन एग्जाम एनालिसिस। पहली शिफ्ट का है, शिफ्ट फर्स्ट का अंदर का है exam analysis. RBI grade B 2021 में जो हो रहा है हमारा 6 मार्च 2021, शिफ्ट फर्स्ट। मेरा पहली शिफ्ट में था तो उसका एनालिसिस कर रहा हूँ मैं। शिफ्ट टू का भी कर दूंगा अगर आप चाहोगे तो। बाकी शिफ्ट टू वालों के लिए थोड़ा हेल्पफुल रहेगा तो वो देख सकते हो, या फिर आगे आपको RBI grade B का आने वाले सालों में एग्ज़ाम देना तो उसके लिए भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए वो बताऊंगा सब मैं इसके अंदर। आपको प्रीवियस ईयर की कट ऑफ बताऊंगा, अपने अटैम्प्ट्स बताऊंगा और क्वेश्चन कैसे पूछेगा एग्जाम में वो बताऊंगा, गुड अटैम्प्ट्स क्या होने चाहिए वो बताऊंगा और लेवल ऑफ एग्जामिनेशन क्या था प्रीवियस ईयर से वो भी बताऊंगा। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। पहले मैं आपको बता दूं इसके अंदर सेक्शन आपको बताऊंगे कि इंग्लिश का सेक्शन आता है, इसके अंदर जीके का सेक्शन आता है, रीजनिंग, रीजनिंग का आता है, मैथ्स का सेक्शन आता है। इसमें 30 होते हैं आपके इंग्लिश में, जीके में 80 क्वेश्चन, रीजनिंग में 60 और मैथ्स में 30। तो ओवरऑल ये 200 क्वेश्चन है आपके, 200 मार्क्स के। तो इसमें आपको प्री लेवल में बस क्वालिफाई करना है, इसके नंबर नहीं जुड़ते। तो उसके अंदर बताया तो मैं पहले आपको <clears throat> इंग्लिश में कैसे क्वेश्चन आए। 10 क्वेश्चन आए आपके आर सी के ऊपर। अब कुछ 2-3 क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकता है, एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं है। 30 मिनट में करने थे ये क्वेश्चन आपको। इसके अंदर ये आपके 10 तो आर सी के थे, एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन थे आपके 5 के अराउंड, सेंटेंस रीअरेंजमेंट था, सेंटेंस रीअरेंजमेंट ये था आपके 5 क्वेश्चन, और क्लोज टेस्ट थे आपके वो भी 6-7 क्वेश्चन थे, बाकी वर्ड स्वैप थे आपके 3 से 4 क्वेश्चन। तो टोटल मिला के ये बन रहे थे आपके 30 क्वेश्चन के अराउंड। और इनका लेवल मैं बोलूँ तो ईजी टू मॉडरेट रहा था, मतलब ईजी टू मॉडरेट कह सकते हैं। अब इसके अंदर अटैम्प्ट बताऊँ अपने में, तो मेरे इसमें अटैम्प्ट थे 24 अटैम्प्ट है मेरे इसमें 30 में से। अब एक्यूरेसी पूरी 100% तो नहीं कह सकता मैं, हाँ मतलब सही रहेगी एक्यूरेसी। बाकी रिजल्ट आने पे आपको मैं अपना स्कोर कार्ड भी दिखाऊंगा, और बाकी मैंने अपने स्कोर कार्ड बाकी डाल भी रखे हैं, I P S P O, S B I P O, R R B P O, I P S clerk, R R B clerk, उनके भी देख सकते हो आप। बाकी हम आगे बात कर लेते हैं अब अपनी रीजनिंग की। रीजनिंग के अंदर आपको 45 मिनट में करने थे 60 क्वेश्चन। लेवल इसका ठीक ठाक था, ईजी टू मॉडरेट कह सकते हैं हम लेवल इसका। अब वेरी करती है पर्टिकुलर पर्सन टू पर्सन, जिसकी रीजनिंग अच्छी है उसको इंग्लिश रीजनिंग अच्छी है उसको ईजी भी लग सकती है, जिसको डर लगता है रीजनिंग से उसको मॉडरेट लग सकती है, और जिसकी एवरेज है उसको ईजी टू मॉडरेट लग सकती है। तो इसलिए ऑफेंड नहीं होना किसी को कि हाँ मुश्किल थी आसान थी। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो, तो दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू अलग हो सकता है। बाकी आपको बताया दूँ कैसे क्वेश्चन आया था। ब्लड रिलेशन आया हुआ था इसके अंदर, आपका फ्लोर बेस्ड पजल आई हुई थी, पजल थी इसके अंदर आपकी तीन से चार पजल थी इसके अंदर आपकी, floor based, day based, month based, मतलब बीस क्वेश्चन थे आपके पजल के अराउंड। और मशीन इनपुट था इसके अंदर आपका पाँच क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग के थे आपके सात से आठ क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग थी। और सैलोजिज्म था आपका पाँच क्वेश्चन, ओनली अ फ्यू वाले थे इसके अंदर। और डायरेक्शन के क्वेश्चन थे पाँच, ब्लड रिलेशन के पाँच क्वेश्चन थे, और न्यूमेरिकल वाले भी क्वेश्चन थे। न्यूमेरिकल बेस्ड मतलब कि अल्फा न्यूमेरिक बेस्ड जो होते हैं, इनइक्वालिटी के पाँच थे और कोडिंग डिकोडिंग पाँच थी। तो ओवरऑल साठ क्वेश्चन थे, सबसे ज़्यादा स्कोरिंग थे इसके अंदर। कोडिंग डिकोडिंग ईजी थी, इनइक्वालिटी ईजी थी, और अल्फा न्यूमेरिक बेस्ड जो थे वो ईजी था। ब्लड रिलेशन थोड़ा टिपिकल था, बाकी आपका डायरेक्शन भी ठीक ठाक था, आप कर सकते थे, उसमें टाइम लगा। मतलब मिसलिनियस क्वेश्चन चालीस थे और पजल आपकी बीस के अराउंड थी। और अगर आप सात आठ उसमें भी हटा दो, हमारे जो लॉजिकल क्रिटिकल रीजनिंग होती है, तो हमारे अराउंड thirty three thirty four question ऐसे थे मिसलिनियस, मतलब उनसे लेके कि सारे हमारे मिसलिनियस टॉपिक थे, तो उनसे हम कर सकते थे ईजिली अच्छा स्कोर इसके अंदर। तो इसके अंदर जो मेरे अटैम्प्ट हुए वो है मेरे थर्टी फाइव अटैम्प्ट, क्योंकि पहले मैंने मिसलिनियस बनाया उसके बाद पजल में किया, तो पजल में टाइम बचा नहीं था, तो इसलिए अटैम्प्ट कम हो पाए। बाकी अब बात कर लेते हैं मैथ्स की, जो कि मेरा फेवरेट सेक्शन है और स्ट्रॉन्ग सेक्शन भी है। तो इसमें मैं अगर ईजी बोलूँ तो <clears throat> ये मतलब नहीं है कि ईजी था, इसमें मैं अपनी एबिलिटी के मेरे जितने भी सारे सबसे स्ट्रॉन्ग इसमें मैथ्स है, तो इसलिए मैं मैथ्स को आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बोलने की कोशिश करता हूँ। मुझे ईजी लगी, मगर ईजी टू मॉडरेट थी इसमें मैथ्स। <clears throat> मैं बता दूँ कैसे कैसे क्वेश्चन थे इसके अंदर। डी आई थी आपकी पाँच क्वेश्चन डी आई के, क्वांटी वन क्वांटी टू के थे चार से पाँच क्वेश्चन आपके, डी एस के डाटा सफिशिएंसी के थे तीन से चार क्वेश्चन आपके इसमें, और मिसिंग सीरीज थी, मतलब सीरीज थी आपकी इसमें पाँच से पाँच से छः क्वेश्चन, और मिसलिनियस क्वेश्चन थे आपके इसके दस से बारह क्वेश्चन थे इसके अंदर मिसलिनियस वाले आपके। तो टोटल ये मिला हो गया पाँच दस, दस और चार चौदह और ये बीस हो गए, अराउंड तीस क्वेश्चन हो रहे हैं, मतलब थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है दस बारह, इसलिए मैंने रेंज लिया, पूरा एग्जैक्ट गिने नहीं मैंने, तो ये तीस क्वेश्चन थे। अब इसके अंदर मैंने करें ट्वेंटी एट अटैम्प्ट, तो अब बाकी थोड़ा मैंने एक क्वेश्चन इसमें अटक गया था क्वेश्चन में, बाकी मिसलिनियस के, नहीं तो बाकी तो मेरे थर्टी आउट थर्टी करने वाले थे, मतलब पूरे थर्टी आउट थर्टी अटैम्प्ट करने वाले थे। अब बाकी हम बात कर लेते हैं जी ए सेक्शन की, जो कि सबसे ज़्यादा इसके अंदर स्कोरिंग भी है और सबसे ज़्यादा वेटेज भी है इसकी, अस्सी मार्क्स की वेटेज है। पहले बात कर लेते हैं इसके अंदर कि कैसे इसके क्वेश्चन आए हैं और कैसे इसके अंदर कितना करंट अफेयर आया, कितना स्टैटिक आया, कितना फाइनेंशियल आया। तो वही बात कर लेते हैं इसके अंदर कि हमारे जो क्वेश्चन आए हैं स्टैटिक के, पहले स्टैटिक की बात कर लेते हैं। स्टैटिक के अराउंड इसके अंदर दस से बारह क्वेश्चन स्टैटिक के हैं, जो कि ठीक ठाक वेटेज है अगर अस्सी क्वेश्चन है तो। बाकी करंट अफेयर थी इसके अंदर। Fifty plus question current affair थे। और करंट अफेयर किसी की बोलेंगे हम? लास्ट फोर मंथ की बोलूँगा मैं। करंट अफेयर। अब लेने देखोगे अगर आप ओवरऑल तो लास्ट छः मंथ की होगी, मगर ये मोस्टली केसेस बोल रहा हूँ मैं, ज़्यादातर क्वेश्चन लास्ट चार मंथ के थे। कौन से आपके? दिसंबर, जनवरी, फरवरी और आपका नवंबर। नवंबर से लेके फरवरी तक के ज़्यादा क्वेश्चन थे। फरवरी भी क्या, बीस फरवरी के आसपास तक के क्वेश्चन थे। <clears throat> बाकी थे आपके अगस्त सितंबर के क्वेश्चन भी थे, मगर उनका वेटेज कम था कि मतलब एक एक दो दो क्वेश्चन मोस्टली क्वेश्चन इसमें से पूछे गए थे। और स्टैटिक और बैंकिंग अवेयरनेस थी आपकी। इसके अंदर मेरे अटैम्प्ट रहे हैं फोर्टी टू अटैम्प्ट रहे हैं मेरे इसके अंदर, मगर ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ है मेरे। मैंने जो भी लगाए हैं बिल्कुल सही है, मेरे को पता है सारे। और ये करंट की लगाए क्योंकि मेरे को स्टैटिक इतनी खास नहीं आती है, बैंकिंग अवेयरनेस भी इतनी खास नहीं आती, तो इसलिए जो मेरे अटैम्प्ट हैं वही हैं। अब बाकी मैं गुड अटैम्प्ट्स की बात कर लूँ, इसके अंदर इंग्लिश <clears throat> अपने अटैम्प्ट बता चुका हूँ मैं सारे आपको साथ साथ, तो अब मैं गुड अटैम्प्ट की बात कर लेते हैं। इसके अंदर कितने होने चाहिए इंग्लिश, जीए, रीजनिंग और मैथ्स। लास्ट ईयर की कट ऑफ देखें तो लास्ट ईयर की कट ऑफ क्या गई थी, जनरल की बात कर रहा हूँ मैं, वन ट्वेंटी टू अपॉन दो सौ। तो पेपर उसी लेवल का आया है, कुछ हम ये नहीं कह सकते कि कम लेवल का। पिछली बार से कुछ सीटें थोड़ी ज़्यादा हैं, तो कट ऑफ कॉम्पिटिशन बढ़ता है धीरे धीरे, तो कट ऑफ हम यही मान सकते हैं। अगर मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूँ तो 120 से 125 के अराउंड रहेगी। तो अभी मैं आपको बता देता हूँ, इसमें 30 में से आपके 20 तो होने चाहिए, मतलब इतना भी हार्ड नहीं थी कुछ इंग्लिश। और जीए अगर आपकी अच्छी है तो आप ये रीजनिंग और मैथ्स में थोड़ा ढील दे सकते हो, मगर आपकी एवरेज सब चीज़ तो आपकी जीए अच्छी होनी चाहिए। तो इसलिए मैं जीए को थोड़ा ज़्यादा वेटेज दे रहा हूँ। जीए में 45 तो आपके आने चाहिए 80 में से, क्योंकि आपको रीजनिंग वगैरह में थोड़ा इससे लूज़ मिलेगा कि आप रीजनिंग वगैरह को कम अटैम्प्ट कर पाए हो, तो आपका सही रहेगा कि हाँ आप उसमें कवर कर लिया आपने। बाकी रीजनिंग की बात करें हम, रीजनिंग में आपके 60 क्वेश्चन थे, 60 में से मैं कह सकता हूँ 25 तो सही अटैम्प्ट है आपका। बाकी मैथ्स की बात करें, मैथ्स की हम 17 बोल सकते हैं सही अटैम्प्ट है। अगर उनको हम कैलकुलेट करें तो ये 17 हो गया, 7 4 8 10, 107 अटैम्प्ट हुए, जो कि आपका अगर नॉर्मलाइजेशन हुआ इसमें, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट दो शिफ्ट हैं, तो उसमें आपका घट बढ़ सकते हैं। आप अगली वाली शिफ्ट का आप कुछ कह नहीं सकते हम। और इसके अंदर भी आप प्लस माइनस टेन करके रखो, एक सौ सात प्लस माइनस टेन, जिससे कि आपके 117 के आसपास तो बने ही नंबर, क्योंकि 120 के आसपास ही कट ऑफ जाएगी, फिर एक दो नंबर नॉर्मलाइजेशन से बढ़ेंगे ही मोस्टली चांसेस है, क्योंकि पेपर ठीक ठाक आया पिछले साल जैसे ही आया है। तो इसलिए इस वीडियो में बता दिया है मैंने। अब सेकंड शिफ्ट जब खत्म हो जाएगी उसके बाद मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ दोनों का एनालिसिस देख के, बच्चों के अटैम्प्ट देख के एनालिसिस दूंगा कि क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है। तो इसलिए कमेंट में अपने सारे अटैम्प्ट्स लिख देना कैटेगरी वाइज, क्योंकि कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताऊंगा एक्सपेक्टेड कट ऑफ में क्या जा सकती है। और बाकी अपने अटैम्प्ट्स लिख देना बस, और अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि आप मेरी जो आने वाली वीडियो होगी एक्सपेक्टेड कट ऑफ या फिर किसी भी स्कोर कार्ड वगैरह या कोई नोटिफिकेशन होगा उसकी, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए। Thank you आपका वीडियो देखने का।